Hello guys, pedagogy classes में आपका स्वागत करता हूं। गाइस, हमने वाइगोत्स्की जी की थ्योरी कर ली थी, संज्ञान के विकास के सिद्धांत हम कर रहे थे। आज हम करने वाले हैं पियाजे जी का संज्ञान विकास सिद्धांत। पियाजे जी ने एक तो संज्ञान के विकास के सिद्धांत बताए थे, एक नैतिक के विकास भी बताए थे। आज हम संज्ञान के विकास करेंगे। जब संज्ञान के विकास सारे ख़त्म हो जाएंगे उसके बाद मैं आपको कराऊंगा नैतिक के विकास, कोहलबर्ग जी की और जीन पियाजे जी की। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। दो पार्ट में आपकी क्लास होगी। आज हम एक पार्ट करेंगे, दूसरा पार्ट फिर कभी करेंगे, ठीक है। ये जीन पियाजे जी थे, काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान रहा है इनका साइकोलॉजी की फील्ड में। इन्होंने बताया बच्चे का विकास कैसे होता है। जीन पियाजे जी का जन्म अठारह सौ छियानवे में हुआ था और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ अस्सी में हुई थी। जीन पियाजे जी का सिद्धांत काफ़ी महत्वपूर्ण है। ctet में आपके दो नंबर का यहाँ से क्वेश्चन आता है। जीन पियाजे जी ने फ्रांस में जाके बिन्ने के साथ काम किया था। वहाँ पे इन्होंने बच्चों का इंटरव्यू लिया था। इंटरव्यू के दौरान इनको पता लगा था कि जो बच्चा होता है उनकी बुद्धि होती है वो जन्मजात नहीं होती, अनुभव के साथ आती है। बच्चा जब जन्म लेता है तब बच्चे की संज्ञान के विकास स्टार्ट हो जाती है, लेकिन बच्चे की जन्मजात बुद्धि नहीं होती। जैसे जैसे बच्चा सूचना लेगा वैसे वैसे बच्चे के संज्ञान का विकास होता रहेगा। पुरानी सूचना से नई सूचना बच्चा लेता रहेगा। ऐसे ऐसे करके स्टेप स्टेप बाय स्टेप बच्चा लेगा सूचना, ऐसे बच्चे के संज्ञान का विकास होता रहेगा। बाईस वर्ष की आयु में जीन पियाजे जी ने पीएचडी की थी जूलॉजी को लेकर। इनकी जो थ्योरी है इनको रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट कहा जाता है। इन्होंने कहा था बच्चे को आगे बढ़ने के लिए किसी भी बल की ज़रूरत नहीं पड़ती, बच्चा एक्टिव लर्नर होता है, अपने आप अधिगम करने लग जाता है। लिटिल साइंटिस्ट भी कहा है जीन पियाजे जी ने बच्चे को कि बच्चा जब जन्म लेता है तभी से संज्ञान स्टार्ट कर देता है। ये बात मेरी ध्यान रखिएगा, जब जन्म लेता है तभी से संज्ञान स्टार्ट कर देता है, लेकिन जन्मजात उसकी बुद्धि नहीं होती। जन्म लेते ही संज्ञान स्टार्ट करता है, सूचना कलेक्ट करता है, सूचना को लेकर ही आगे बढ़ता जाता है, पुरानी सूचना से नई सूचना बनाता है। ऐसे ही बच्चे के संज्ञान का विकास हो जाता है।
यहाँ तक मुझे उम्मीद है आपको समय लगा होगा। जो आप थर्ड वाली पिक्चर देख रहे हैं, ये वाली ऐसे करके है, ये जीन पियाजे जी ने दी थी। जीन पियाजे जी का ग्राफ था। एग्जाम में पूछा जाता है जीन पियाजे जी ने कौन सा ग्राफ दिया था, तो ये वाला दिया था। ये ग्राफ बच्चे की जो चार स्टेजेस हैं जीन पियाजे जी ने कही थी, उनको ध्यान में रखते हुए बनाया गया था। ठीक है, और इन्होंने मैथमेटिक का कंसेप्ट दिया था रेशो एंड प्रपोर्शन, ये भी एग्जाम में आया था, रेशो एंड प्रपोर्शन। ठीक है, इन्होंने कहा था कि जो सेम एज के बच्चे होते हैं, एक ही आयु के बच्चे होते हैं, वो एक ही तरह का सोचते हैं। इन्होंने अध्ययन किया था अपने चार बच्चों को लेकर। इन्होंने देखा था जब बच्चा चार साल, आठ साल, दस साल ऐसी स्टेज में होता है तो एक ही तरह की सोच रखता है। उनको लेकर ही इन्होंने अपनी स्टेजेस बनाई थी। ठीक है, संज्ञान का विकास जीन पियाजे के मुताबिक तर्क लगाना, कोई तर्क लगाना, भाषा का विकास, बच्चे का विकास, जो विचारों को जो सोचता है, जो उसकी सोच समझ है, उसका विकास होता है, तो उसको संज्ञान का विकास ही कह देते हैं। मानसिक संक्रिया क्या होती है? किसी भी समस्या का समाधान के लिए जो बच्चा चिंतन करता है, एक्टिंग करता है, उसको मानसिक संक्रिया कहते हैं। ठीक है, आगे काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है स्कीम और schema. स्कीम होता है एक ही सूचना लेना और schema होता है बहुत सारी सूचना लेना। जैसे बच्चे ने जन्म लिया, बच्चे ने सूचना ली कि उसने अपनी माँ का जो स्ट्रक्चर था अपने दिमाग में इमेज बना लिया उसका, और जब भी माँ को देखता तो उनको कहता माँ। ठीक है, मतलब वो schema बना लिया है, अपनी पूरी माँ की पिक्चर अपनी दिमाग में बना ली है, वो schema हो गया। लेकिन अगर माँ के अकेले अकेले बॉडी पार्ट की बात करें, जैसे आँखें हो गया, फेस हो गया, बाहें हो गई, वो एक एक जो इन्फॉर्मेशन है वो स्कीम हो गई। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको समझ आया होगा schema क्या होता है। जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा है, मेंटल स्ट्रक्चर बन रहा है बच्चे का, दिमाग में इमेजेस बन रही हैं, चित्र बन रहे हैं, वो schema हो गया। बहुत ज़्यादा बन रही है वो schema, अगर एक एक कर रहा है कलेक्ट तो वो schema हो गया। एक जैसे और एग्जांपल बताता हूँ। जैसे कोई रिलेटिव बच्चे के घर आया, बच्चे के माँ बाप ने कहा कि जब भी आपको रिश्तेदार मिले कोई तो उसको नमस्ते करनी है।
तो बच्चे के दिमाग में वो चित्र बन गया कि जब भी कोई रिश्तेदार दिखेगा मुझे नमस्ते करनी है। बच्चे के सामने जो भी रिश्तेदार आता उसको नमस्ते करता, मतलब ये schema बन गया है बच्चे के दिमाग में। ठीक है। जीन पियाजे जी ने ये भी कहा है कि बच्चे की पहले चित्र बनने लगते हैं दिमाग में, उसके बाद शब्द बनने लगते हैं। ठीक है। एक और एग्जाम्पल है कि जैसे आपने ctet क्लियर करना है, आपके दिमाग में ctet का एक पिक्चर बन गया है, वो schema आ गया और उसके जो अलग अलग सब्जेक्ट है वो स्कीम की तरह काम करते हैं। ठीक है। मुझे उम्मीद है आपको अब पूरी तरह से समझ आया होगा। आगे कर लेते हैं अनुकूलन। अनुकूलन क्या होता है? किसी भी इन्वायरमेंट में जाके अपने आप को एडजस्ट करना, मैनेज करना, उसको अनुकूलन कहते हैं। जैसे मैं अभी इंडिया में हूँ, अगर मैं बाहर जाता हूँ फॉरेन में, अमेरिका में, तो उसके इन्वायरमेंट में मुझे वातावरण में एडजस्ट करना पड़ेगा। तो वो जो मैं एडजस्टमेंट कर रहा हूँ वो अनुकूल हो गया। बच्चा भी जब जन्म लेता है वातावरण में, समाज में, तो उसको समाज के मुताबिक ढलना पड़ता है, अनुकूलन करना पड़ता है। ठीक है। अनुकूलन के दो पार्ट और होते हैं, एक होता है आत्मस्करण और एक होता है समंजन। पहले हम आत्मस्थकरण को समझ लेते हैं। आत्मस्थकरण को क्या कहते हैं? कोई भी नई सूचना बच्चे को मिल रही है उसको आत्मस्थकरण कहते हैं। ये बात मेरी याद रखिएगा, कोई भी नई सूचना मिल रही है बच्चे को उसको आत्मस्थकरण कहते हैं। एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल सारी लिखी हुई है, आप देख लेना कि एक अजय लड़का होता है, वो अपने घर पे रहता है। घर पे उसने एक जानवर देखा, वो जानवर वाइट कलर का था, चिट्टे रंग का था। उसकी चार टांगे थी, दो आंखें थी। बच्चे ने मेंटल स्ट्रक्चर बना लिया, इमेज बना ली उसकी दिमाग में। बाद में वो भौंक रहा था। बच्चे ने अपनी माँ से जाके पूछा कि ये जानवर कौन है। माँ ने बताया बच्चे को कि इसको कुत्ता कहते हैं। अब बच्चे के सामने कोई भी ऐसा जानवर आता जिसकी चार टांगे, वाइट कलर का होता था, दो आंखें होती थी और भौंकता था, तो उसको कुत्ता कहता था वो। ठीक है। ये नई इन्फॉर्मेशन ली है, इसको आत्मस्थकरण कहते हैं। कोई भी नई इन्फॉर्मेशन बच्चा ले रहा है, नई सूचना ले रहा है, उसको आत्मस्थकरण कहते हैं।
अब आगे कर लेते हैं दूसरा समंजन। पहला पॉइंट ध्यान में रखिएगा, दूसरे में वो भी आएगा। दूसरे में अब क्या होता है, बच्चा अपने अब बुआ के घर जाता है कुछ दिनों के बाद, वहाँ पे एक जानवर देखता है, वो भी वाइट कलर का होता है, चार टांगे होती हैं, दो आंख होती हैं। तो बच्चा उसको देखकर कुत्ता कहता है। जहाँ तक बच्चा संतुलित महसूस कर रहा है कि सेम सेम बच्चे ने जो दिमाग में इमेज बनाई है और जो देख रहा है वो बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे संतुलित है बच्चा काफ़ी। लेकिन जब वो जानवर भौंकता नहीं है, म्याऊं म्याऊं करता है, तब असंतुलित महसूस करता है बच्चा। तब बच्चे को लगता है कि गड़बड़ हो गई है, जो मेरे दिमाग में इमेज थी और जो मैं सामने देख रहा हूँ वो कुछ अलग है, ठीक है। फिर बच्चा अपनी बुआ के पास जाता है, उनसे पूछता है कि ये क्या है, तो उसकी बुआ उसको बताती है कि ये बिल्ली है। वो अपनी पुरानी जो सूचना थी उसको ध्यान में रखते हुए नई सूचना को ऐड कर रहा है, ठीक है। जहाँ तक नई इन्फॉर्मेशन ही मिल रही है बच्चे को, नई सूचना ही मिल रही है। ये बात ध्यान में रखने वाली है कि नई सूचना ही मिल रही है। नई सूचना जब भी मिले वो आत्मस्थकरण होती है, वो आत्मस्थकरण होती है, ठीक है। फिर आप कहेंगे कि समंजन क्या हुआ, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। अब बच्चा दोबारा चार टांगे वाला जानवर देखेगा, दो आंखें होंगी, वाइट कलर का ही होगा, और जब वो म्याऊं म्याऊं करेगा, पहले बच्चे के दिमाग में कुत्ते की इमेज बनी थी, ठीक है, लेकिन जब वो बिल्ली को दोबारा देखेगा, म्याऊं म्याऊं करेगी बिल्ली, तो बच्चा कहेगा ये बिल्ली है। बच्चे ने जो कुत्ते की सूचना थी उसको लेकर बिल्ली की सूचना बनाई, उसको समंजन कह देते हैं।